दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना channel I N D Hindi tech में। दोस्तों ये है provisional certificate for COVID 19 vaccination. यदि आप जो है COVID-19 की vaccine लगवा लेते हैं उसके बाद आपको एक certificate मिलता है और यह certificate आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं आज की इस video में बताएंगे। आप इस video के अंत तक बने रहे, डिटेल में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। आमतौर पर आप लोगों को पता ही होगा कि अगर आप अभी कहीं जाते हैं, जैसे कोई बड़े शहर में जाते हैं या फिर जो है आप फ्लाइट से यात्रा करते हैं, फ्लाइट से कहीं जाते हैं, तो वहां पर आपसे जो है COVID-19 की वैक्सीनेशन आप करवा रखे होते हैं तो उसका certificate खोजा जाता है। नहीं तो आपका जो रिसेंट में जांच हुआ है COVID-19 का, उसका जो रिजल्ट आया है निगेटिव, वो आपको दिखाना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि अगर आप जो है COVID-19 का वैक्सीनेशन करवा चुके हैं तो ये certificate आपको प्राप्त करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप कहीं यात्रा करते हैं तो वहाँ पर भी खोजा जा सकता है। तो यहाँ पर आपको certificate download करना पड़ेगा, जो कि कोविन के वेबसाइट पर आकर आपको certificate download करना पड़ेगा। वो कैसे कर सकेंगे चलिए बता देते हैं। यहाँ पर जिस तरह से आप लोग रजिस्ट्रेशन कंप्लीट किए थे, जिस तरह से अपॉइंटमेंट बुक किए थे, स्लॉट बुक किए थे, सेम वही प्रक्रिया आपको करना होगा। कोविन वाले ऑफिशियल वेबसाइट जो कि CoWIN dot G O V dot in पर आना है। आने के बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर या साइन इन इन योर सेल्फ की ऑप्शंस आएंगे, तो आपको इस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर दर्ज करने को बोला जाएगा, तो आप यहाँ पर वही मोबाइल नंबर दर्ज करिए जो रजिस्ट्रेशन के वक्त इस्तेमाल किए हैं। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर दर्ज करिए, उसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करिए। गेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कोविन की तरफ से आपके इस नंबर पर एक ओटीपी रिसीव होगा, वन टाइम पासवर्ड, जो कि 6 डिजिट का होता है। तो आपको यहाँ पर ओटीपी दर्ज कर देना है, जो ओटीपी आपके पास आए हुए होते हैं। तो आपको यहाँ पर ओटीपी कुछ इस प्रकार से दर्ज करना है और उसके बाद वेरीफाई एंड प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करना है। वेरीफाई एंड प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर अकाउंट डिटेल बता दिया जाता है, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के लास्ट 4 डिजिट बता दिया जाता है, यहां पर जितने भी मेंबर ऐड रहते हैं वो भी बता दिया जाता है, जो कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे 3 मेंबर यहां पर ऐड किया गया है और यहां पर जो है सिंगल सिंगल डोज जो है 2 मेंबर का लग चुका है। अब आप लोग यहां पर देखिए कि यहां पर सारा कुछ आपको बताया जाएगा। जो सिंगल डोज लगा है वो कोविशील्ड का लगा है और कहां पर लगा है, कितने बजे लगा है, ये सारा कुछ यहाँ पर बता दिया जाएगा। ठीक है, यानी कि आपका स्लॉट क्या था, कब का था, ये सारा बता दिया जाएगा।
डबल डोज जो लगेगा, सेकेंड डोज वो कब लगेगा वो यहाँ पर बताया जाएगा, जो कि चौरासी दिन लेफ्ट बताया जा रहा है सेकेंड डोज में। उसके बाद यहाँ पर नीचे में certificate का ऑप्शन आता है, आपको यहाँ पर certificate के ऊपर क्लिक करना होता है और उसके बाद आपको यहाँ पर certificate download कर लेना होता है। तो जब आप certificate के ऊपर क्लिक करोगे, certificate pdf के रूप में डाउनलोड हो जाएगा, जो कि आप नीचे में देख सकते हैं यहाँ पर certificate download हो चुका है। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ अभी ओपन करके भी, लेकिन यहाँ पर आप देख लीजिए कि जब सेकेंड डोज लेना है तब आप यहाँ पर शेड्यूल करके उसी प्रकार से स्लॉट बुक कर सकती हैं। यहाँ पर जो है सेकेंड डोज का ड्यू डेट बताया गया है 15 अगस्त 2021, जो कि आप देख सकते हैं, और लास्ट डेट बताया गया है 12 सितंबर 2021। चलिए अब हम आपको certificate बताते हैं। देखिए दोस्तों, कुछ इस प्रकार से आपका जो certificate होता है वो यहाँ पर उपलब्ध रहता है pdf के रूप में, जो कि आप इसे प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि फर्स्ट डोज का आपका वैक्सीनेशन हुआ है। उसी प्रकार से सेकेंड डोज लगवाते हैं तो सेकेंड डोज का भी एक certificate जारी होता है। यहाँ पर बेनिफिशियरी का नाम होता है, लाभार्थी का नाम, उसका उम्र होता है, जेंडर होता है, उसके बाद पहचान पत्र में क्या दिए हैं वो यहाँ पर मेंशन होता है, आईडी वेरीफाइड रहते हैं। उसके बाद यूनिक हेल्थ आईडी जो कि यूएचआईडी एक जनरेट होता है और यूएचआईडी आपको यहाँ पर बता दिया जाता है। बेनिफिशियरी रेफरेंस आईडी भी यहाँ पर रहते हैं। उसके बाद वैक्सीनेशन डिटेल जो कि यहाँ पर वैक्सीन का नाम रहता है कि कौन से वैक्सीन आपको लगा है। उसके बाद यहाँ पर खुराक की तारीख जो कि यहाँ पर कितने तारीख को लगी है, बैच नंबर क्या था वो भी बता दिया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट ड्यू डेट कब का है वो भी यहाँ पर बता दिया जाता है। उसी प्रकार से टीका लगाने वाले का नाम भी यहाँ पर रहता है जो कि कुमारी आशा लिखी गई है। उसके बाद टीकाकरण का स्थान कहाँ है वो भी यहाँ पर बता दिया जाता है। उसके नीचे यहाँ पर जो है हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का फोटो लगाया गया है, जो कि आप देख सकते हैं दवाई भी और कराई भी लिखी गई है। यहाँ पर एक क्यूआर कोड रहते हैं जिसे आप स्कैन करके इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं और वेरीफाई कर सकते हैं, जो कि वेरीफाई होता है CoWIN dot G O V dot in से। यही क्यूआर कोड जो है बताता है कि ये certificate जो है सही है या फिर नहीं है, ये ओरिजिनल है या फिर नहीं है। तो आप जो है वैक्सीनेशन करवाने के बाद कुछ इस प्रकार से certificate को डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड कर लेने के बाद आसानी से जो है आप अपने साथ कैरी कर सकते हैं और जहां खोजा जाता है वहां पर आप दिखा सकते हैं। उम्मीद करेंगे कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कोई सवाल है तो वीडियो के नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।